सभी को राम राम, आपका pm cooks चैनल में स्वागत है। आज की रेसिपी है कढ़ाई पनीर, वो भी रेस्टोरेंट स्टाइल, जिसके लिए हमने किसी चीज़ का पेस्ट भी नहीं बनाया है। हमने कढ़ाई पनीर इंस्टेंट मसाला से बनाई है, जिसके लिए हमने पाँच से छः टमाटर, चार से पाँच प्याज, धनिया, लहसुन, अदरक, मिर्ची लिया है। हमने इन सारी चीज़ों को इस तरह से कट कर लिया है। लहसुन, मिर्ची, अदरक का पेस्ट बना लिया है। हमने 200 ग्राम पनीर लिया है, जिसको हम टुकड़ों में कट कर लेंगे। आप अपने पसंद के छोटे बड़े टुकड़े कट कर सकते हैं। मैंने इंस्टेंट कढ़ाई पनीर मिक्स मसाला लिया है। आप चाहें तो इसमें पीछे पढ़ के बना सकते हैं, नहीं तो ये देखकर बना सकते हैं वीडियो मेरी। अब हम मसाले के मिश्रण को इस तरह से पानी में घोल लेंगे। मैंने 100 ग्राम के करीब पानी लिया है मिश्रण को घोलने के लिए। इस तरह से पानी में घोल के पेस्ट बना लेंगे हम। चम्मच की सहायता से मसालों के मिश्रण को मिक्स कर लेंगे, जिससे इसमें गांठें न पड़ी रहें। मसाले के घोल को हम इस तरह से घोल कर साइड में रख देंगे। अब पनीर को बनाने की तैयारी करेंगे। अब एक पैन को गैस पर चढ़ाकर दो से तीन टेबलस्पून के करीब ऑयल को गर्म होने के लिए रख देंगे। तेल जब गर्म हो जाए तो उसमें हम पनीर के टुकड़ों को फ्राई करेंगे इस तरह से। पनीर के सारे टुकड़ों को एक एक करके धीरे धीरे हमें डालना है, एक के ऊपर एक नहीं डालना है, नहीं तो पनीर के टुकड़े चिपक जाते हैं एक दूसरे के साथ। पनीर को हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, इसको हल्का ही सेलो फ्राई करना है। आप चाहें तो पनीर को बिना तेल में फ्राई किए भी यूज़ कर सकते हैं। हमारे पनीर फ्राई हो चुके हैं, अब इसको हम निकाल लेंगे बाहर, ज़्यादा इसको जलाएंगे नहीं। हमारे पनीर फ्राई हो चुके हैं, देखिए इस तरह से। अब जो तेल बचा हुआ है, अब उसी में हम पनीर की सब्ज़ी बनाएंगे। ऑयल पहले से ही गर्म है, अब इसमें हम जीरा का तड़का लगाएंगे। अब इसमें चॉप की हुई प्याज डालेंगे। हमने दो साबुत लाल मिर्च ली है, उसको भी इसी में डाल देंगे। जब प्याज का कलर गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक हमें इसको सौटे करना है। प्याज का कलर चेंज हो चुका है, अब इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर को भी अच्छे से तेल में भुनेंगे हम। पनीर में कसूरी मेथी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसलिए इसको थोड़ा सा मसल कर हम इसी में ऐड कर देंगे।
अब इसमें नमक ऐड करेंगे जिससे टमाटर अच्छे से गल जाएँ। आप कटे हुए टमाटर के बदले टमाटर की प्योरी भी ऐड कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हम कलछी से मिलाकर अच्छे से भूनेंगे। टमाटर को हम तब तक अच्छे से भूनेंगे जब तक हमारे टमाटर बिल्कुल इस तरह से गलकर न हो जाएँ। अब इसमें हम इंस्टेंट मसाला ऐड करेंगे, जिसको हमने पेस्ट बनाकर रखा था। अगर आपको ग्रेवी गाढ़ी लगती हो तो इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। मुझे ग्रेवी गाढ़ी लग रही है, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। जब ग्रेवी में बॉयल आने लगे तो हम लहसुन, अदरक, मिर्ची का पेस्ट ऐड करेंगे। अब इसे भी हम ग्रेवी के साथ अच्छे से पकाएँगे और कलछी से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को हमें हाई रखना है, जिससे मसाले अच्छे से पक जाएँ और ग्रेवी गाढ़ी हो जाए। ग्रेवी को पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं, ग्रेवी भी गाढ़ी हो चुकी है। अब हम इसमें पनीर को ऐड करेंगे। अब पनीर के साथ ग्रेवी को हमें दस मिनट के लिए अच्छे से हाई फ्लेम पर पकाना है। दस मिनट तक हमने इस तरह से पनीर को ग्रेवी में पकाया है और ग्रेवी गाढ़ी भी हो चुकी है। मुझे इतनी ही गाढ़ी ग्रेवी चाहिए थी। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। अगर आपको और गाढ़ी ग्रेवी चाहिए तो आप पाँच मिनट और इसको पका सकते हैं, नहीं तो पानी कम ही ऐड कीजिए। अगर आपको पनीर की इंस्टेंट मसाला रेसिपी पसंद आई हो कढ़ाई पनीर की तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइए। अब इसे हम हरी धनिया से गार्निश कर देंगे। मेरी वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।